तो सफेद सल्वार सूट की वज़े से बचगी तबू और सुनाली बेंदरे सल्मान खान लेटिस नूज, ब्लैक बक पोचिंग केस वर्डिक्ट लेटिस नूज, काला हिरन शिकार मामले में बॉलिवुड एक ट्रेस तबू और सुनाली बेंदरे पर भी आरोप था गुरुवार 5 अप्रेल को जूदपूर किसी जेम कोट ने उन्हें बड़ी कर दिया, दोनों ही एक ट्रेस एक खास वज़े से इस मामले में बच्ची हैं सुनवाई के दोरान एक ट्रमुग गवाग उन्हें पहचाने में नाकाम रहा गुरुवार 5 अप्रेल को जूदपूर किसी जेम कोट ने उन्हें बड़ी कर दिया, दोनों ही एक ट्रेस एक खास वज़े से इस मामले में बच्ची हैं सुनवाई के दोरान एक ट्रमुग गवाग उन्हें पहचाने में नाकाम रहा, जिसके चलते वे बड़ी हुई दोनों ही एक ट्रेस के बचने के पीछे मुख्य कारण सफेद सूट को माना जा रहा है गवाह ने इसी के साथ सैप हली खान की पहचान की, लेकिन वह यह साबित नहीं कर सका कि सैप ने गोली ने गोली चलाई थी या सल्मान को वैसा करने के लिए उकसाया था आपको बता दें कि गुरुवार को 1998 के कालाहिरन शिकार मामले में फैसला आया जोधपूर किसी जीम कोट ने सल्मान को दोशिक करार देते हुए पांच साल की सज़ा सुनाई कोट ने इसी के साथ सुपर स्टार पर दस हजार रुबे का जुर्माना भी लगाया था वहीं अन्य आरोपियों में शामिल सैप, तबू, सुनाली और नीलम को बरी कर दिया गया था पून मचंद बिश्णोई ने इस मामले में सल्मान समेथ पांच बॉलिवुड कलाकारों के खिलाफ मामला दर्ज कराया था मामले के सुन्वाई के वक्त कोट में तबू और सुनाली को भी पेश किया गया जहाँ पर पून मचंद इन दोनों को पहचान नहीं सका जज ने इस पर पूर्ण मचंद से पूछा कि एफ आई यार में नाम का जिक्र किये जाने के बाद वेह दोनों एक ट्रे से इसको क्यों नहीं पहचान पाया गवाह ने इस पर कहा घटा की रात अठी खासी चान की रोशनी थी लिहाजा उसकी बात मानी जाए जवाब में बचाव पक्ष ने कहा कि उस रात डेड़ बजे चंद्रमा अस्त हो गया था जबकि वाक्या देड़ रात दो बजे का था